भारत सौथ अफ्रीका बंडे मैच को लेकर पुलिस परशाशे ने भी तयारियां शुरू कर दी हैं ट्राफिक को देखते हुए शहर को चार सेक्टरों में बांटा जाएगा भारत सौथ अफ्रीका बंडे मैच को लेकर पुलिस परशाशे ने भी तयारियां शुरू कर दी हैं ट्राफिक को देखते हुए शहर को चार सेक्टरों में बांटा जाएगा भी शुरक्षा को लेकर पुलिस जवान 10 मार्च को शुरक्षा का जिमा संबाल लेंगे मैच को इमदे नजर जिला पुलिस की और से पैरा ग्लाइटिंग पर प्रतिवन लगाने के लिए फिलहाल कोई निर्देश जारी नहीं किये गए है मैच की दौरान शुरक्षा को लेकर 900 के लगवग पुलिस जवानों को तेहनात किया जाएगा जो कि शहर सहित स्टेडियम की शुरक्षा विवस्ता देखेंगे मैच को लेकर पुलिस पूरी रणनीती के तहरत काम कर रही है पुलिस जवानों को मैच के दौरान शुरक्षा विवस्ता संबालेंगे उन्होंने कहा कि ट्रैफिक को लेकर शहर को तीन से चार सेक्टरों में बाटा जाएगा जिपकी बीड को लेकर सेक्टराइजेशन स्टेडियम के जो बड़े परविस द्वार हैं उसके दार पर की जाएगी एसपी जिला कांगडा बिमुक्त रंचे ने कहा कि टिकट बलैक को लेकर पिछले मामलों को देखते हुए हपी सीए को कहा गया है कि कोई ऐसी सूचना आती है तो पुलिस को सूचित करें पैरा ग्लैंड को रोकने के लिए किसी भी तरह का अगरे नहीं किया गया है धर्मशाला आने वाले सबी सट्क मार्गों पर 6 से 7 नाके लगाए जाएंगे सारी प्लानिंग और जो भी सिक्यूरिटी स्कीम है वो तैयार कर लिया गया है और वी आरेडी फर गेटिंग इट कंडुक्टिट इन अ सेफ और सेक्यूर मेंट शहर तो ट्रेफिक के दिश्टिकूंट से तीन या चार सेक्टर में रहेगा लेकिन में जो सेक्टराइ़जेशन है वो क्राउड को लेकर के और उनकी अंट्री को लेकर के होती है तो जो स्टेडियम के स्टैंडर पाँच बड़े अंट्री केट्स हैं उसके अधार पर ही सेक्टराइ़जेशन की की गई है पुलिस फोर्स नौ पार्शली नौ तरीक से और उसके बाद दस तरीक से पुरान रोग से नहीं समद्ध में हमारे पास ना कोई इंफर्मेशन है ना कोई सूचना है ना टिक्टिंग को लेकर के हच्पी सीय की ओर से हमें ऐसी कोई अशंका या ऐसा कुछ आया है हमने अपनी ओर से हच्पी सीय को सेंसेटाइज कर दिया है कि पिछली बार ऐसा कोई एक मामला संग्यान में आया था तो वो सचेत रहें और ऐसी कोई भी अगर ऐसे उनके पास सूचना आती है तो हमें सूचित करें दर्मशाला की ओर आने वाले सभी जितने भी रोड्स हैं उन सभी को छेया साथ नाके हमें उसके लगाने पड़ते हैं सभी पॉइंट्स को हम लोग सील करेंगे और वहां पर नाके लगाएगे पार्किंग की व्यवस्ता पुलिस ग्राउंड में रहेगी दाड़ी मेला ग्राउंड में रहेगी विधान सभा के पास जो रावर स्टेडियम है वहां पर रहेगी डिस्यू आफिस की पार्किंग है यहां पर भी रहेगी